हेलो, मैं sumona chakravarty हूँ। नमस्कारम सद्‌गुरु। सद्‌गुरु, मैं ज्योतिष के बारे में सच जानना चाहती हूँ। मैं जानती हूँ कि ये एक विज्ञान है, लेकिन शादी से पहले कुंडलियों का मिलाना, एक मांगलिक लड़की की किसी लड़के से शादी करने से पहले किसी पेड़ से शादी करना और जीवन में अलग-अलग चीज़ों में मदद पाने के लिए किसी खास तरह के हीरे वगैरह पहनना, इसका सच क्या है और इसकी वास्तविकता क्या है? ये हमारे जनरेशन के लिए बहुत कंफ्यूजिंग है, क्योंकि हम या तो बगावत करते हैं या माँ-बाप की बातों में आकर इसे मानने लगते हैं। तो अगर आप हमें इसका सच समझा सके तो बहुत अच्छा होगा। आपका धन्यवाद।
Namaskaram, Sumona.
ये पेड़ से शादी करने का आइडिया मुझे अच्छा लगा।
<laughs>
मेरा पेड़ों से गहरा रिश्ता है। आ, ये अच्छा आइडिया है, बहुत टिकाऊ पार्टनर है, बिल्कुल जमा हुआ। आजकल जीवन में एक टिकाऊ पार्टनर मिलना मुश्किल है। ये सच में अच्छा आइडिया है। और देखिए, कुंडलियाँ मिलाई जा रही हैं, इसका मतलब सितारे तो मिलाए जा रहे हैं, लेकिन इन दो मूर्खों को कैसे मिलाएँ? ऐसा संभव ही नहीं। इन दो मूर्खों को कोई नहीं मिला सकता। अगर वे एक दूसरे की जिम्मेदारी लें, अगर वे कुछ भागीदारी के साथ एक दूसरे में अपना जीवन लगा दें, तो कुछ शानदार हो सकता है। अगर आप उन्हें मिलाना चाहें तो इससे फर्क नहीं पड़ता कि आप कैसे मिलाते हैं, ये बिल्कुल काम नहीं करेगा। इसीलिए ज्यादातर लोगों के लिए प्रेम संबंध और शादी सिर्फ कुछ समय तक ही सुंदर होते हैं। उसके बाद ये एक बड़ी चिंता या निरंतर टकराव बन जाते हैं, बस इसलिए क्योंकि लोग अपने जीवन साथी से खुद को मिलाने में लगे हैं। आप दो लोगों को मिला नहीं सकते, कोई भी दो इंसान एक समान नहीं होते। ये ऐसे काम नहीं करेगा। बस इतना है कि अगर आप दूसरे व्यक्ति की खुशहाली को अपनी खुशहाली के ऊपर रखते हैं तो आप देखेंगे सब अच्छा चल रहा है। अगर किसी से खुशी निचोड़ना ही आपका जीवन है तो आप देखेंगे कि कुछ समय बाद कड़वाहट आ जाएगी। अगर आप जीवन में आनंदित हैं और आनंद बांटते हैं तो सब अच्छी तरह चलेगा। इससे फर्क नहीं पड़ता कि सितारे क्या कहते हैं। वैसे भी सितारों को जो चाहे कहने दें। जब आप इंसानी रूप में आए हैं तो आपको अपना जीवन खुद बनाना है। ये पृथ्वी का इकलौता प्राणी है जो अपना जीवन खुद बना सकता है। अगर आप ये छोड़कर ग्रहों और सितारों जैसी बेजान चीजों द्वारा अपना जीवन तय करवाना चाहते हैं तो ये जीने का दुख भरा तरीका है। तो प्लीज आप और जो भी आपकी बात सुनते हो, प्लीज़ उन्हें बताइए कि अपने जीवन को अपने हाथ में लें। इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। और यह कितना मूर्खतापूर्ण है कि कोई तीसरा व्यक्ति जिसे आप जानते तक नहीं, आपको बताए कि आप अपने पति या पत्नी के साथ खुश रहेंगे या नहीं। यह कितना अश्लील है। यह ज़िम्मेदारी आप खुद लीजिए।
It doesn't matter what kind of fool you marry.
चाहे जैसे भी मूर्ख से आप शादी करें, अच्छा जीवन जीने की ज़िम्मेदारी लीजिए और अच्छा जीवन जीने का सिर्फ़ यही तरीका है।